हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम तक में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं नागपुर मेट्रो के क्वेश्चन पेपर की। तो इससे पहले जो है हमने नागपुर मेट्रो का पार्ट वन जो है कंप्लीट कर दिया था, जिसमें आपको 27 क्वेश्चन जो है बता चुके हैं। तो आज का ये पार्ट नंबर सेकंड है। तो आज के वीडियो में हम इसके कंप्लीट पेपर को देखेंगे। तो इस पेपर में टोटल 100 क्वेश्चन आपके टेक्निकल के पूछे जाते हैं। इसके अलावा जो है 50 क्वेश्चन यहाँ पर नॉन टेक्निकल के पूछे जाते हैं। तो टेक्निकल के 27 क्वेश्चन हो चुके थे। तो आज के वीडियो में उसके आगे के क्वेश्चन को हम देखेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो है आगे के क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो दोस्तों पिछले वीडियो में हमने जो है 27 नंबर तक क्वेश्चन को देख लिया था। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 28 की। तो थोड़ा सा क्वेश्चन पेपर को जूम कर लेते हैं। तो यहाँ पर 28 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, डीसी मोटर में बैक ईएमएफ किसके अनुक्रमानुपाती होता है? तो ये गति के स्पीड के अनुक्रमानुपाती होता है। तो correct answer option number first था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से किस युक्ति की संरचना में चार परतें नहीं होती हैं? तो करेक्ट आंसर इसका था यूजेटी में। यूजेटी में कितनी परतें होती हैं? तीन परतें होती हैं। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर तीस नंबर का पूछा गया था, एक क्रिस्टल दोलित्र की सीमा निम्न में से कौन सी है? तो करेक्ट आंसर इसका था निम्न आउटपुट, यानी कि लो आउटपुट जो है इसका करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन था यहाँ पर इकतीस नंबर का, कौन सा लॉजिक गेट दो समांतर स्विचों के फंक्शन के समान होता है? तो कौन सा लॉजिक गेट दो समांतर स्विचों के फंक्शन के समान होता है? करेक्ट आंसर था और गेट। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था बत्तीस नंबर का, एक चार पोल मशीन के लिए एक डुप्लेक्स वाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या जो है कितनी होती है? तो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर ए आठ होती है यहाँ पर समांतर पथों की संख्या।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, 100 वाट 240 वोल्ट के विद्युत हीटर में उत्पन्न गर्मी की गणना करें यदि हीटर ने 5 मिनट तक काम किया हो। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर आएगा इकहत्तर पॉइंट सिक्स किलो कैलोरी जो है इसका करेक्ट आंसर आएगा। आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 यहाँ पर पूछा गया था, थ्री एस डब्ल्यू जी के व्यास का तुल्यकालिक मान कितना होता है? तो इसका करेक्ट आंसर था option number A six point four zero zero eight मिमी जो है इसका करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन 35 नंबर का पूछा गया था, लेंज का नियम किसके संरक्षण के नियम का परिणाम है? तो करेक्ट आंसर है एनर्जी, एनर्जी के नियम का जो है ये परिणाम है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 36 क्या पूछा गया था, नीचे दिए गए पदार्थों में से कौन किसका प्रतिरोध तापमान गुणांक ऋणात्मक नहीं होता है? तो करेक्ट आंसर था इसका एल्युमिनियम। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर 37 नंबर का पूछा गया था, सर्किट ब्रेकर टूटने की क्षमता का मूल्यांकन कैसे किया जाता है? तो करेक्ट आंसर था इसका मूल्यांकन जो है एमवीए में किया जाता है। 38 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, which oscillator provide high accurate stable frequency. तो ये कौन सा हार्टलेसर ऑक्सीलेटर जो है हाई स्टेबल फ्रिक्वेंसी पर चलता है? तो ये हार्टले ऑक्सीलेटर होता है। अगला क्वेश्चन है उनतालीस नंबर का, उनतालीस नंबर का पूछा गया था, आर्क हीटिंग तब होती है जब विपरीत ध्रुवता के इलेक्ट्रोड के बीच की हवा हो जाती है। तो ये हवा जो है कैसी हो जाती है? आयनित हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है उनचालीस नंबर का। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 40 पूछा गया है, टेप रिकॉर्डर के लिए आप किस एकल फेज मोटर का उपयोग करेंगे? टेप रिकॉर्डर में किस मोटर का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर हिस्टेरिसिस मोटर का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे 41 नंबर का, the purpose of stator winding in the compounded repulsion motor is to. Correct answer है option number B, improve power factor and provide better speed regulation.
अगला नंबर क्वेश्चन नंबर बयालीस पूछा गया है, तंतु लैंप में अक्रिय गैस का कार्य क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है सेवा के दौरान वाष्पीकरण के प्रभाव को न्यूनतम करना, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, देखेंगे तिरालीस नंबर का। तो तिरालीस नंबर में पूछा गया है, किसी डीसी जनरेटर में इंटरपोल फील्ड कॉइल को किसमें जोड़ा जाता है? तो करेक्ट आंसर है आर्मेचर वाइंडिंग के साथ सीरीज में इसको जोड़ा जाता है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस यहाँ पूछा गया है, कौन सी हानि का पता लगाने के लिए डीसी शंट मोटर पर रिटार्डेशन टेस्ट किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है स्ट्रे हानि का जो है पता लगाने के लिए यहाँ पर इस टेस्ट को किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पैंतालीस पूछा गया है, श्रेणी मोटर यानी सीरीज मोटर में चालक को आधे मान से घटाया जाए तथा अन्य गुण अपवर्तित रहे तो चाल होगी, तो चाल कितनी हो जाएगी? एक बटे चार हो जाएगी। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन पूछा गया छियालीस नंबर का, एक हज़ार ओम एक वाट का एक प्रतिरोधक कितनी विद्युत धारा को आसानी से प्रवाहित कर सकता है? करेक्ट आंसर है तीस मेगा एम्पियर तक जो है धारा को प्रवाहित कर सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर सैंतालीस नंबर का क्या पूछा गया है। तो सैंतालीस नंबर में पूछा गया है, एक जनरेटर को मोटर द्वारा चलाया जा रहा है और यह 300 वोल्ट पर 18.65 एम्पियर लेता है। इसकी दक्षता यदि 75% है तब मोटर की अश्व शक्ति होगी, जिसका राइट आंसर है 7.5 एचपी की मोटर होगी। तो करेक्ट आंसर है option number C. Question number अड़तालीस पूछा गया है, किस प्रकार के एसी से डीसी परिवर्तक में सर्वाधिक दक्षता है? करेक्ट आंसर है option number C, solid state state परिशोधक जो है इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है उनचास नंबर का, ट्रांसफार्मर को एडी करंट क्षय से रक्षित करने हेतु कोर को किससे बनाया जाता है? करेक्ट आंसर है सॉफ्ट आयरन का ये बनाया जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
पचास नंबर का क्वेश्चन है, डिले फ्यूज किसी रक्षार्थ प्रयुक्त होते हैं? तो डिले फ्यूज जो है किस किसमें किसकी रक्षा के लिए प्रयोग किया जाता है? तो शक्ति निकास परिपथ में इसका प्रयोग किया जाता है। करेक्ट आंसर है option number A. Question number इक्यावन पूछा गया है, एक संधारित्र की इम्पीडेंस डीसी के लिए क्या है? तो ये कितनी होती है? शून्य होती है। करेक्ट आंसर है option number C. Question number बावन पूछा गया है, सामान्य प्रतिबाधा की अपेक्षा परिपथ में दोष प्रतिबाधा कैसी होती है? करेक्ट आंसर है निम्न होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे तिरपन नंबर का। तो यहाँ पर तिरपन नंबर पूछा गया है, वह आपूर्ति जो कंडेंसर से होकर नहीं गुजर सकती है, कौन सी आपूर्ति होती है जो कंडेंसर से नहीं गुजर सकती है? करेक्ट आंसर है डीसी। डीसी करंट जो है कंडेंसर से होकर नहीं गुजरता है। Correct answer option number C है। और अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रल के लिए किस रंग के तार का उपयोग किया जाता है? तो न्यूट्रल के लिए जो है काले रंग का यानी कि ब्लैक कलर का तार का उपयोग किया जाता है। और अर्थिंग के लिए आपने देखा होगा हरे रंग का तार प्रयोग करते हैं। रेड जो है ये फेज सब सिंगल फेज की सप्लाई के लिए यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पचपन है, चुंबकीय ओवरलोड रिले की तुलना में ऊष्मीय ओवरलोड रिले क्या होता है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, अधिक धीमा होता है। अगला क्वेश्चन है छप्पन नंबर का। छप्पन नंबर का क्वेश्चन है, सर्किट ब्रेकर में शॉर्ट सर्किट अवस्था में ट्रिपिंग के लिए प्रयोग की गई युक्ति प्रकार होती है, तो कैसी होती है? चुंबकीय होती है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे सत्तावन नंबर का, शंट फील्ड प्रतिरोध के मापन के लिए सबसे उपयुक्त मीटर कौन सा होता है? करेक्ट आंसर है विद्युत रोधन परीक्षित। अगला क्वेश्चन है, छत के पंखों को एक समूह जीर्णोद्धार के बाद फिर से लगाए गए, इसमें दो पंखों में डगमगाहट पाई गई, इस डगमगाहट के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारण हो सकता है? तो करेक्ट आंसर है पंखों का घूर्णक बदल गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे उनसठ नंबर का, तो पूछा गया है ट्रांसफार्मर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग बाहर से दिखाई देता है? तो करेक्ट आंसर है बुशिंग।
साठ नंबर का क्वेश्चन है, एक सीरीज मोटर को शून्य लोड पर स्टार्ट नहीं करना चाहिए, क्यों? तो करेक्ट आंसर है गति खतरनाक में उच्च होगी। अगर शून्य लोड पर स्टार्ट करेंगे तो खतरनाक गति को प्राप्त कर लेगा। अगला क्वेश्चन है, डीसी शंट मोटर में चाल होती है। तो डीसी शंट मोटर में आर्मेचर धारा के व्युत्क्रमानुपाती चाल होती है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, आवेशित परमाणु कहलाता है। करेक्ट आंसर है आयन। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही। आज के वीडियो में हमने जो है बासठ क्वेश्चन कर लिए हैं। आगे के नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है इसका अड़तीस क्वेश्चन और करा दिए जाएंगे, तो आपका पेपर जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा पेपर चाहिए, तो हम आपके लिए ज़रूर पेपर जो है अपलोड करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.